कृष्णापुर नाम के गांव में शांतिलाल नाम का एक किसान रहा करता था। उसके पास एक गाय और एक बैल थी। एक गाय की बैल के साथ शादी करा देना उस गांव की प्रथा थी। शांतिलाल ने यही किया। अपनी गाय की शादी उसने एक बैल से करा दी और उन दोनों की देखभाल कर वो सुखी जीवन जी रहा था। बैल शांतिलाल के किसानी में उसकी बहुत मदद किया करता था। ये उसी बैल की मदद थी कि शांतिलाल की खेती के काम बहुत अच्छे से निपट जाया करते थे। फिर एक दिन गाय गर्भवती हुई। बैल ने खुशी से गाय से कहा,
गौरी, अब हम दो से तीन होने वाले हैं। मुझे बहुत खुशी हो रही है।
इस पर गाय बोली, हाँ, आपने सही कहा, मुझे भी इस बात की बहुत खुशी हो रही है। यूं वे दोनों अपने आने वाले बच्चे को सोच बहुत खुश हो रहे थे। दोनों शांतिलाल की डाली हुई हरी हरी घास खाकर खुश थे। एक दिन पड़ोस गांव से उनके पास एक आदमी आया जिसका नाम रमेश था। शांतिलाल के पास आकर उसने पूछा,
क्या शांतिलाल आप ही हो?
इस पर शांतिलाल बोला,
जी हाँ, मैं ही हूँ।
आपको मुझसे क्या काम है?
इस पर रमेश बोला,
दरअसल मुझे आपसे कुछ बात करनी थी।
इस पर शांतिलाल बोला,
ठीक है, आइए बैठकर बात करते हैं।
शांतिलाल ने दो कुर्सियां रखी और उन्हें बैठने के लिए कहा। दोनों कुर्सियों पर बैठ गए। शांतिलाल ने पूछा,
हाँ बताइए, आपको मुझसे क्या काम है?
रमेश बोला,
दरअसल दो दिनों पहले मेरा बैल मर चुका है। खेती के काम कर पाना बहुत मुश्किल हो रहा है। मैंने सुना कि आपके पास एक बैल है। मैं आपसे यही पूछने आया था कि क्या आप हमें वो बैल बेचेंगे?
इस पर शांतिलाल ने नकारते हुए कहा,
नहीं नहीं, मैं आपको मेरी बैल नहीं दे सकता। दरअसल मेरे पास एक ही बैल है और वो एक बैल चार बैलों के समान है। मेरे सारे काम बहुत अच्छे से कर देता है। मैंने उसे अपने बच्चे की तरह पाला है।
फिर भी रमेश ने कहा,
दरअसल ऐसी बात है कि मुझे पता चला है कि आपके पास एक ही बैल है, पर वो बहुत अच्छा काम करता है, इसलिए मैं ज्यादा पैसे देकर आपसे वो बैल खरीदने आया हूँ। आप मना मत कीजिए। दरअसल हमने और भी बैलें देखी हैं, पर हमें वो कुछ ज्यादा पसंद नहीं आई। वो बलहीन से लग रहे थे, पर आपका बैल बहुत ही हट्टा कट्टा लग रहा है। आप जितना कहेंगे मैं आपको दूंगा।
शांतिलाल ने सख्ती से कहा,
देखिए, मैंने कहा ना आपसे कि मैं अपने बैल को नहीं बेचूंगा। और वैसे भी हमारे गांव की एक प्रथा है गाय और बैल के बीच शादी करवाने वाली। देखिए, मेरी गाय के साथ मैंने बैल की शादी करवाई है। वे दोनों साथ में कितने खुश हैं।
रमेश बार बार उसे विनती करने लगा। शांतिलाल भी अपनी बात पर अड़ा रहा। तब हार कर रमेश ने कहा,
अ, तो ठीक है, बेचना नहीं चाहते तो ना सही, कम से कम चार दिन के लिए मुझे अपनी बैल दे दीजिए। मैं अपनी खेती का सारा काम करवा कर आपको लौटा दूंगा।
इस पर शांतिलाल ने कुछ देर सोचा, फिर बोला,
ठीक है, आप बैल को ले जाइए, पर हाँ, साथ में आपको गाय को भी ले जाना होगा। वे दोनों एक दूसरे के बगैर रह नहीं पाएंगे।
रमेश खुश होकर गाय और बैल दोनों को अपने साथ अपने गांव ले गया।
अगले ही दिन से अपने बैल के साथ उसने शांतिलाल के बैल को भी खेती में काम करने के लिए भेज दिया। किसान उन दोनों बैलों से खेती के सारे काम करवाने लगा। दूसरी ओर रमेश गाय को पूरी तरह से भूल चुका था। दिन भर ना खाने की वजह से वो बहुत ही कमजोर महसूस कर रही थी। शाम होते ही दोनों बैल घर वापस लौटे। तबेले में पहुंचकर बैल ने जैसे ही गाय की हालत देखी, उसने पूछा,
अरे गौरी, ये तुम्हें क्या हो गया? इतनी कमजोर क्यों लग रही हो? बात क्या है गौरी, बताओ।
गौरी की हालत देख उसकी आंखें नम हुई।
मैं आपको क्या बताऊं, आज हमारे मालिक ने खाने के लिए मुझे कुछ भी नहीं दिया। मैंने भूख से, मैं भूख से तिलमिला रही थी। भूख के मारे मैंने जोर जोर से रंभाना शुरू किया। मालिक ने आप देखा न ताव मेरी बहुत पिटाई की।
गौरी ने अपने शरीर पर लगे घाव दिखाए।
ये सब क्या है गौरी? मेरी पत्नी जो गर्भवती है, उसने इतनी भी दया नहीं की तुम पर, इतना मारा। अब देखो मैं उसके साथ कल क्या करता हूँ।
बैल ने कुछ सोचा। वो रात बीत गई। सवेरे होते ही रमेश ने अपने मजदूर को बुलाया और बैल को खेत पर ले जाने के लिए कहा, पर बैल अपनी जगह से उठा नहीं।
इसे हुआ क्या है, ये उठ क्यों नहीं रहा?
उसने अपने मजदूर से कहा कि डंडों से मारकर बैल को वहां से उठाए। वो मजदूर मालिक की बात सुन डंडे से बैल की पिटाई करने लगा। बैल कराहते हुए चिल्लाने लगा, पर अपनी जगह से वो उठा नहीं। रमेश को ये देख बहुत गुस्सा आया।
तू वो डंडा मेरे हाथ दे दे, ये बहुत ही जिद पर अड़ा हुआ है।
रमेश ने डंडा अपने हाथ में लेकर और भी जोर जोर से उसे मारने लगा। वो रोते हुए बोली,
नहीं, मेरे पति को मत मारिए।
गाय का बीच में आना रमेश को और गुस्सा दिला रहा था।
लगता है इसकी भी शामत आई है।
रमेश पलटकर गाय पर भी वार करने लगा। उसने गाय की भी बहुत पिटाई की। उसके इस अत्याचार को गाय और बैल सह नहीं पा रहे थे। दोनों जोर जोर से रंभाने लगे। दूसरी ओर शांतिलाल रमेश की राह देख रहा था।
रमेश ने तो कहा था कि मेरी गाय और बैल को चार दिनों बाद लौटा देगा, वो अभी तक आया क्यों नहीं?
कुछ सोचकर शांतिलाल खुद रमेश के पास जाने के लिए निकला। वहां पहुंचकर बैल और गाय की जो स्थिति उसने देखी, रमेश ने उन दोनों के शरीर पर घाव देखे।
अरे ओ रमेश, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बच्चों पर हाथ उठाने की? मैंने तुम्हारी सहायता करने के लिए उन्हें यहाँ भेजा था। एक गर्भवती गाय पर इतना अत्याचार करते हुए तुम्हारे हाथ नहीं कांपे?
शांतिलाल ने गुस्से से रमेश की कॉलर पकड़ ली। घबराया हुआ रमेश एक शब्द भी नहीं कह पाया।
नहीं, मैं तुम्हें ऐसे ही नहीं छोड़ूंगा। ये बात पंचायत तक ले जाऊंगा।
शांतिलाल ने उसका कॉलर पकड़कर घसीटते हुए
आओ गांव वालों, आ जाओ यहाँ पर, मुझे न्याय दिलाओ।
यूं जोर जोर से शांतिलाल चिल्लाने लगा। उसकी आवाज सुन गांव के सरपंच के साथ साथ सरपंच को ये जानकर शर्मिंदगी हुई।
रमेश, ये तुमने क्या कर दिया? गांव की इज्जत को मिट्टी में मिला दिया। मूक जानवर पर ऐसा अत्याचार करते हुए तुम्हें शर्म नहीं आई? थोड़ा चारा उन्हें डाल देता तो चुपचाप खाकर वो पड़े नहीं रहते।
रमेश ने सर झुकाकर कहा,
सरपंच जी, मुझे माफ कर दीजिए। दरअसल जब कोई मेरी बात नहीं सुनता तो मुझे बहुत गुस्सा आता है, इतना गुस्सा कि मैं अपना आपा खो देता हूँ। मुझे माफ कर दीजिए। तुमने जो गलती की है ना, तुम्हें उसकी भरपाई करनी होगी। तुम्हें शांतिलाल को पचास हजार रुपए नकद देने होंगे।
यूं सबके सामने जब सरपंच ने कहा तो रमेश के पास मानने के अलावा चारा नहीं था। वो घर से पैसे लेकर आया और सबके सामने शांतिलाल को उसने पचास हजार दे दिए। पैसे लेकर शांतिलाल ने सरपंच को धन्यवाद कहा।
तुम जल्दी उन दोनों को अस्पताल ले जाओ और उनका इलाज करवाओ।
रमेश उन दोनों को तुरंत जानवरों के डॉक्टर के पास ले गया। उनका इलाज कराकर दोनों को घर वापस ले गया। शांतिलाल ने हाथ जोड़कर उन दोनों से माफी मांगी।
मुझे माफ कर देना, आज के बाद मुझसे ऐसी गलती कभी नहीं होगी। मैं तुम दोनों को अपने आप से कभी दूर नहीं करूँगा।
शांतिलाल ने उन दोनों से हाथ जोड़कर जब माफी मांगी तब गाय और बैल को भी इसका बुरा लग रहा था। उन दोनों ने शांतिलाल के कंधे पर अपना सर रखकर उसे सहलाया।
एक गांव में राजैया नाम का एक गरीब किसान रहता था। उसकी पत्नी का नाम जयम्मा था और उसकी बेटी का नाम था सिरी। एक दिन राजैया काम के लिए जब खेतों के लिए निकल ही रहा था तो उसकी पत्नी उसके पास आकर बोली, सुनिए जी, मैं भी आपके साथ खेतों में काम करने के लिए आऊंगी। रोज दूसरों के घर काम करने के लिए जाना मुझे अच्छा नहीं लग रहा। ऊपर से उन लोगों के घर के आदमी मुझे बुरी नज़र से देखते हैं। मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं, इसीलिए आपको बता रही हूँ। तब राजैया बोला, ठीक है जयम्मा, मैं घर वापस आकर तुमसे बात करूंगा। अब तुम घर के अंदर जाओ। ऐसा कहकर राजैया खेतों के लिए निकल जाता है। जब जयम्मा घर पहुंचती है तो देखती है कि सिरी लेटी हुई है। सिरी को देखकर जयम्मा घबरा जाती है। हाँ, अरे बेटी सिरी, तुझे क्या हुआ? इस तरह सुबह सुबह बिस्तर पर चढ़कर तुम लेटी क्यों हो? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना बेटी? ऐसा कहकर उसने सिरी को छुआ तो उसका बदन जल रहा था। अरे मेरी बेटी का बदन तो जल रहा है, अब मैं क्या करूं? मेरी तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। इस तरह वो घबरा रही थी। थोड़ी देर में एक गीला कपड़ा लेकर वो सिरी के सर पर लगाती है। थोड़ी देर बाद बाहर से किसी स्वामी जी के बुलाने की आवाज़ सुनाई देती है तो जयम्मा उनके लिए खाने के लिए खाना ले जाती है और उसे स्वामी जी को देते हुए जयम्मा बोलती है, देखिए स्वामी जी, हमारी परिस्थिति भी आप जैसी ही है, लेकिन इस तरह भीख मांगने के लिए हमारा अभिमान हमारे आड़े आ जाता है। आज मेरी बेटी बुखार की वजह से खाना नहीं खा पाई, इसीलिए ये खाना बच गया, वही आपको दे रही हूँ। बस शायद कल सुबह से इतना खाना भी नहीं बचेगा, उसने कहा।
देखो बेटी, इस दाने पे मेरा नाम लिखा हुआ था, इसीलिए आज मेरे लिए बच गया। तुम्हारी बेटी बहुत ही भाग्यवान है, वो जिस भी चीज को छुएगी वो सोना बन जाएगा। ऐसा बोलकर वो चले जाते हैं। थोड़ी देर के बाद सिरी की तबीयत थोड़ी ठीक होती है। शाम को राजैया भी अपने घर पहुंच जाता है। रात भर दोनों माता-पिता सिरी के पास ही बैठे रहते हैं। सुबह होते ही सिरी की तबीयत थोड़ी ठीक हो जाती है। तब सिरी ने कहा, माँ, मैं भी आप लोगों के साथ खेत पर आऊंगी। घर पर अकेले बैठना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। ऊपर से खेतों की ठंडी हवा मुझे लगेगी तो अच्छा लगेगा। हमेशा इस चार दीवारी में रहना अच्छा नहीं लगता है मुझे, उसने कहा। सिरी की बात मानकर जयम्मा उसे भी खेत लेकर जाती है। अपने खेत में उन्होंने कॉलीफ्लावर की फसल डाली थी। उसे देखकर सिरी बोली, माँ, कॉलीफ्लावर का खेत इतना सुंदर होता है, मुझे देखकर बहुत अच्छा लग रहा है। ऐसा कहते हुए वो एक कॉलीफ्लावर को छूती है। तुरंत वो कॉलीफ्लावर एक जादुई कॉलीफ्लावर की तरह एकदम बड़ी हो जाती है। उसे देखकर राजैया, जयम्मा और सिरी भी आश्चर्यचकित हो जाते हैं। तब वो जादुई कैलीफ्लावर बात करने लगती है और कहती है, देखो, मैं एक जादुई कैलीफ्लावर हूँ। आज तक मुझे किसी ने प्यार से नहीं छुआ, इसीलिए मैं ऐसी ही थी। आज मुझे सिरी ने प्यार से छुआ, इसीलिए मेरी सारी शक्तियाँ मुझे वापस मिल गईं। आप लोगों की जो भी इच्छाएं हो मुझसे पूछिए, मैं उन्हें जरूर पूरा करूंगी। तब जयम्मा को स्वामी जी की बातें याद आती हैं। इसका मतलब क्या स्वामी जी इसी के बारे में बोल रहे थे? बस वो इसके बारे में सोच ही रही थी कि तभी, हमारी कोई बड़ी बड़ी इच्छाएं नहीं हैं। बंगला, पैसे, गाड़ियाँ, अगर ये सब हम मांग भी लें तो हमें उनकी आदत नहीं है। वो सब हमारे लिए नया और अजीब ही लगेगा। हम लोग को तो आदत है कि रोज सुबह उठकर खेतों में जाकर दिन भर काम करके शाम को घर जाकर थोड़ा बहुत खाकर सो जाएं। हमें तो रोज बस यही सब करने की आदत हो गई है। नया कुछ मांगने का भी हमारा कोई दिल नहीं है। हमें कुछ भी नहीं चाहिए, हम बस अपना जीवन आराम से बिताना चाहते हैं। राजैया, मैं तुम्हारी सच्चाई से बहुत खुश हुई हूँ। मैंने तुम्हें अपने मन का कुछ भी मांगने को कहा, लेकिन तुमने मना कर दिया। ऐसा आदमी मैंने पहले कभी नहीं देखा। लेकिन कभी-कभी ज्यादा अच्छाई भी हमारे लिए मुसीबत बन सकती है। इस बात का ध्यान रखना। आप लोगों ने मना किया है, फिर भी मैं आपकी मदद करना चाहती हूँ। ऐसा कहते ही उस बड़े से जादुई कैलीफ्लावर के मुंह से बहुत सारे छोटे-छोटे कॉलीफ्लावर निकलते हैं और पूरा खेत उनसे भर जाता है। इतने सारे कॉलीफ्लावर को देखकर राजैया बहुत ही खुश हो जाता है और हाथ जोड़कर उस बड़े से कॉलीफ्लावर से कहता है, हे जादुई कॉलीफ्लावर, बस आपने हमारी बहुत ज्यादा मदद कर दी। हमने आपके लिए किया ही क्या था।
आपने ये सब हमारे लिए किया। तुम भी हमारे साथ रुक जाओ, मैं भी तुम्हें हमारे बच्चे की तरह ही देखभाल करूँगा। राजैया ने कहा। सिरी जाकर उस जादुई कॉलीफ्लावर के पास जाकर बैठती है और बोलती है, मेरे दोस्त, आज से मैं तुम्हारे साथ हमेशा रहूँगी। हम जैसी दोस्ती किसी ने नहीं देखी होगी। सिरी ने कहा। थोड़े दिनों के बाद जब राजैया ने अपनी फसल बेची तो उसे खूब मुनाफा हुआ। उसने सिरी को स्कूल में भी डाला। सिरी रोज स्कूल से वापस आने के बाद जादुई कॉलीफ्लावर से अपने स्कूल की सारी पढ़ाई बताती है। इस तरह वो जादुई कॉलीफ्लावर उन लोगों के परिवार का हिस्सा बन गई थी।